Hello students, active passive की एक और वीडियो आपके लिए। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा होम, व्हाट और हु वाले सेंटेंसेस को Active से passive में कैसे चेंज करेंगे। तो इनको चेंज करना देखिए, इनको चेंज Active से passive बनाते समय थोड़ा बहुत ध्यान रखना पड़ता है, बिकॉज हु जो होता है, हु वो कर्ता कारक होता है और हु का कर्म कारक होता है Whom। तो इसलिए जो हु वाले सेंटेंस होते हैं उनको Active से passive बनाते समय हु को Whom में चेंज कर देते हैं, और कर्ता को जब कर्म बनाते हैं तो बाई से जोड़कर भी लिखते हैं कर्म सो कर्म को तो बाई जोड़ देते हैं, बाई Whom। और जो व्हाट वाला सेंटेंस होता है, व्हाट यानी कि क्या, इसमें ऑब्जेक्ट नहीं रहता है, ऑब्जेक्ट पूछा जाता है। तो इसको कैसे चेंज करेंगे देखिए, Whom did he call, ये सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट का। तो पास्ट इंडेफिनिट को चेंज करते हैं पास्ट कंटिन्यूअस में। इसके नियम मैंने दे दिए हैं, नियम मैं बता चुका हूँ पिछली वीडियोस में, जिसको नहीं आते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो सर्च करके और आप उसको देख सकते हैं। नियम याद कर लीजिए, अगर नियम आपको याद नहीं है Active से passive बनाने के तो आपको कोई सा भी वाक्य नहीं समझ, समझ में नहीं आएगा। तो पहला नियम क्या होता है कि कर्म को कर्ता बना देते हैं। तो Whom एक कर्म कारक होता है, इसका कर्ता कारक लगाएंगे हु, Whom का कर्ता कारक हु। अब टेंस चेंज करेंगे, पास्ट इंडेफिनिट है पास्ट कंटिन्यूअस में जाएगा, तो पास्ट कंटिन्यूअस की सहायक क्रिया लगेगी यहाँ, यहीं पर हु वॉज, और ये सहायक क्रिया लग गई। इसके बाद लगेगी मुख्य क्रिया, कॉल की third form called, who was called. और ये जो कर्ता है, ये कर्ता लगा हुआ है, सहायक क्रिया के बाद कर्ता लगता है। कर्ता को कर्म के स्थान पर बाई से जोड़कर लिखेंगे, बाई, और ही का कर्म कारक लगेगा हिम। लास्ट में क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन वर्ड है इसलिए। नेक्स्ट है Whom have you beaten, तो Whom का कर्ता कारक फिर से लगेगा हु, जैसे हमने पहले सेंटेंस बनाया है, कर्ता लग गया। अब ये टेंस है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, तो प्रेजेंट परफेक्ट बनता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो हैज का हो जाएगा, हैव का हो जाएगा हैव बीन। अब यहीं पर सहायक क्रिया लग जाएगी, हु के अनुसार सहायक क्रिया लग जाएगी हैज। यहाँ पर जो हैव लगा हुआ है वो यू के अनुसार लगा हुआ है। Who हैज़, क्रिया की थर्ड फॉर्म लगा देंगे, पहले से लगी हुई है। Who हैज़ बीटन, कर्ता को कर्म के स्थान पर बाई से जोड़ कर लिखेंगे बाई यू। अगला देखिए, whom was he calling, whom का कर्ता कारक होगा हु, टेंस चेंज होगा, वाज लगा हुआ, वॉज बीइंग, तो यहाँ पर लेगा हु वॉज बीइंग, कॉल की थर्ड फॉर्म कॉल्ड। जो हु वाले सेंटेंस होते हैं इसमें हु सब्जेक्ट होता है, कर्ता कारक, यानी कि यही कर्ता माना जाता है। इसके बाद सहायक क्रिया लग गई, असर्टिव का क्रम लगता है हु वाले सेंटेंस में। Who was being called, कर्ता को कर्म के स्थान पर बाई से जोड़कर लिखेंगे, बाई ही का कर्म कारक है क्वेश्चन मार्क। अगला देखिए, who taught you history, who वाला सेंटेंस है, हु को चेंज करेंगे, कर्ता है ये कर्ता कारक, कर्ता को कर्म में चेंज करते हैं तो इसे बाई से जोड़ के लिख देंगे, बाई होम, कर्ता को कर्म के स्थान पर बाई से जोड़कर लिखेंगे बाई होम। अब इसे लास्ट में क्यों नहीं लिखा, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्वेश्चन वर्ड जो होते हैं वो सेंटेंस के आगे लगते हैं, तो इसे यहीं के लिख देंगे बाई होम। इसके बाद ये टेंस है टॉट, सेकंड फॉर्म लगी, पास्ट इंडेफिनिट है, पास्ट कंटिन्यूस में जाएगा तो सही क्रिया लगेगी वॉज वर। अब एक्चुअल में यहाँ पर कर्म जो यू है इसे हम कर्ता बनाएंगे। हिस्ट्री को भी बना सकते हैं, दो तरीके होते हैं, दो अगर दो ऑब्जेक्ट हो बनाने के लिए, इस दो ऑब्जेक्ट वाले कैसे बनाते हैं वो भी इसी में देख लीजिए। बाई हूँ तो पास्ट इंडेफिनिट जाएगा, पास्ट कंटिन्यूस में सहायक क्रिया लग जाएगी वर, इस कर्म को बना देंगे कर्ता, बाई हूँ वर यू, क्रिया की थर्ड फॉर्म, क्रिया की थर्ड फॉर्म, टीच की थर्ड फॉर्म टॉट ही होती है, सेकंड और थर्ड सेम रहती है। By whom were you taught history, as it is लिख देंगे।
इस सेंटेंस को अन्य तरीके से कैसे बनाएंगे? बाय हुम, अगर हम हिस्ट्री को सब्जेक्ट बनाते हैं तो बनेगा by whom was history taught you जो है टू से जोड़कर लिखा जाएगा, to you, by whom was history taught to you, इस तरीके से अन्य तरीके से बनेगा। यानी कि जो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है उसको लास्ट में टू से जोड़कर लिखते हैं। अगला देखिए, इस प्रकार के सेंटेंस नेक्स्ट एक वीडियो में क्लियरली समझा दूंगा। अगला सेंटेंस देखिए, What did she prepare for breakfast. What वाला सेंटेंस है, व्हाट वाले सेंटेंस में ऑब्जेक्ट नहीं दिया रहेगा, तो व्हाट क्योंकि ऑब्जेक्ट ही पूछा गया है तो व्हाट लगाएंगे यहाँ पे, व्हाट। ये टेंस है पास्ट इंडेफिनिट, पास्ट कंटिन्यूअस हो जाएगा, तो यहाँ पर सह क्रिया लग जाएगी वॉज, व्हाट वॉज, इसके बाद लगेगा क्रिया की थर्ड फॉर्म प्रिपेयर्ड, प्रिपेयर्ड के बाद लिखा जाएगा for breakfast, what was prepared for breakfast, और कर्ता को कर्म के स्थान पर बाई से जोड़ के लिखेंगे बाई, और सी का कर्ता होगा her. What was prepared for breakfast by her. अगला देखिए, What have you done today, तो व्हाट लगा रहेगा, what present perfect has have तो होता है हैज बीन हैव बीन, इसके according what has been, what has been done, what has been done ये करता है कर्म के स्थान पर by you today, what has been done by you today. अगला देखिए, Who will have beaten the boys, तो हु का बनेगा बाय हुम, इस तरीके का हम एक बना चुके हैं बाय हुम। विल हैव सहायक क्रिया लगी है, विल हैव का होता है विल हैव बीन, तो बाय हुम विल, लेकिन उससे पहले ये ऑब्जेक्ट होगा इसे सब्जेक्ट बनाएंगे, will the boys, फिर लेगा have been, will have been के बीच में सा, आ, कर्ता लगेगा by whom will the boys have been और क्रिया की थर्ड फॉर्म बीटन। अगला देखिए, what does he do daily in the morning, तो व्हाट लगेगा आगे, what present indefinite है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, what is क्रिया की third form what is done, कर्ता को कर्म के स्थान पर बाई से जोड़ के लिखेंगे by him daily in the morning. अगला देखिए, whom was he catching, whom का कर्ता कारक बनेगा होम, who, होम का कर्ता कारक बनेगा who, वॉज का बनेगा वॉज बीइंग, कैच की थर्ड फॉर्म कॉट, ही को कर्ता को कर्म के स्थान पर बाई से जोड़ के लिखेंगे बाई होम, बाई हिम। अगला, what is she learning, तो लगेगा what is का होगा is being, learn की थर्ड फॉर्म होगी लर्नड बाई, सी को कर्म की जगह पे लिखेंगे her. What is being learned by her. तो इस तरीके से व्हाट, होम और हु वाले टेन सेंटेंसेस कंप्लीट हुए। इस तरीके के सेंटेंसेस एग्जाम में ज़रूर बनते हैं और इनको बनाना बहुत ही सरल होता है। इस वीडियो को एक बार और देख लीजिए जिससे आपको ये क्लियर समझ में आ जाए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.